मवेशियों को इस सरकार ने खुले छोड़ दिया गया है, जहां किसानों के खेत को नुकसान पहुंचा रहे हैं और सड़कों पर आ रहे हैं, जहां एक्सीडेंटल से एक्सीडेंटल से सीधी सीधी मौतें हो रही है। सरकार का मवेशियों पे कोई नियंत्रण नहीं है, इसलिए प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने निर्णय लिया है। सीबीआई, ईडी, आईटी का रेड, ईओडब्ल्यू का रेड किया जा रहा है। इससे हम डरने वाले में से नहीं है। हमारे विधायक देवेंद्र यादव जी को बलौदा बाजार घटना में उनका तार जोड़ा जा रहा है। एक बार बयान दे चुके हैं, रात को फिर उनके पास नोटिस आता है। आखिर आप इस लोकतंत्र में डराने की राजनीति का आप किससे कर रहे हैं?
नमस्कार, जय जोहार, जय chhattisgarh. मैं योगेश और भिलाई TIMES देखना शुरू कर चुके हैं आप। लोकसभा और विधानसभा चुनाव के बाद Rajnandgaon में अब नगरीय निकाय चुनाव का बिगुल बज चुका है। शीर्ष नेताओं का लगातार यहां दौरा है। आज आदिवासी दिवस के मौके पर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज Rajnandgaon पहुंचे, जहां उन्होंने यहां के वरिष्ठ कार्यकर्ताओं को, नेताओं को नगरीय निकाय चुनाव और पंचायत चुनाव के लिए चार्ज किया। इसके संदर्भ में आज मीटिंग हुई और मीटिंग अभी भी चल रही है। आपको बता दें कि 14 अगस्त को होने वाले कांग्रेस की संविधान यात्रा और 16 अगस्त को, अ, सड़क पर घूम रहे मवेशियों के मुद्दे पर, अ, बीजेपी के खिलाफ आंदोलन की तैयारी है, जिसके लिए आज कार्यकर्ताओं की उन्होंने बैठक ली है। बैठक चल रहा है। आपको बता दें कि साथ ही उन्होंने मीडिया से चर्चा करते हुए बीजेपी पर तंज कसा है, बीजेपी की तिरंगा यात्रा पर तंज कसा है और ये भी बताया है कि आदिवासी दिवस पर उन्होंने आखिरकार chhattisgarh के सीएम विष्णुदेव साय को पत्र क्यों लिखा, ये आप आगे वीडियो में देख सकते हैं। साथ ही उनसे जब सीबीआई और ईडी पर सवाल पूछा गया तो उन्होंने सीबीआई और ईडी पर क्या कुछ आप आगे वीडियो में देख सकते हैं।
आज Rajnandgaon दौरे पे आए हैं और कार्यकर्ता वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात करेंगे, चर्चा भी करेंगे और संगठन की सभी आ, हमारे एमएलएस भी है, पदाधिकारी हैं, सभी लोग से मिलकर आगामी जो नगरीय निकाय चुनाव संबंधित चर्चा, बना पंचायत चुनाव संबंधित चर्चा, फिर चौदह तारीख को जो हम लोगों ने एजेंडा दिया है संविधान, हम लोग सभी वार्डों में कि हम लोग संविधान दिवस के रूप में हमारे पूरे आ, सभी कार्यकर्ता सभी वार्डों में भ्रमण भी करेंगे। और सोलह तारीख को हम लोग का फिर एक प्रदर्शन हो रहा है, जो मवेशियों को इस सरकार ने खुले छोड़ दिया गया है, जहां किसानों के खेत को नुकसान पहुंचा रहे और सड़कों पर आ रहे, जहां एक्सीडेंटल से एक्सीडेंटल से सीधी सीधी मौतें हो रही है। सरकार का मवेशियों पे कोई नियंत्रण नहीं है, इसलिए प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने निर्णय लिया है कि 16 अगस्त को ब्लॉक और जिला मुख्यालय में सभी मवेशियों को लेकर ऑफिसों में हम लोग छोड़ने का काम करेंगे।
पेश हुआ है संसद में, क्या कहेंगे आप इसको?
ये भारतीय जनता पार्टी और सरकार की एक राजनीतिक प्रोपोगंडा है और राजनीतिक प्रोपोगंडा के अलावा कुछ भी
आपने
बैज जी बैज जी अभी भाजपा जो है हर घर तिरंगा यात्रा निकाल रही है, कांग्रेस संविधान यात्रा निकाल रही है, क्या सियासी मायने हैं?
नहीं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी अपने आप को बड़ा राष्ट्रभक्त बताने वाली पार्टी है। उनसे पूछिए आप, आरएसएस मुख्यालय में 50 साल तक झंडा क्यों नहीं फहराए, पहले वो बताए। और सिर्फ राजनीतिक प्रोपोगंडा करने के लिए एक तिरंगा झंडा को लेकर घर घर जाना भारतीय जनता पार्टी राजनीति के अलावा कुछ नहीं कर रही है। कांग्रेस पार्टी तिरंगा झंडा लेकर आजादी की लड़ाई लड़ी और असली हकदार कांग्रेस पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी सिर्फ दिखावे की राजनीति कर रही है।
आपने मुख्यमंत्री जी को लेके क्या मामला है?
आज आदिवासी दिवस है, निश्चित रूप से बहुत बहुत प्रदेश की आदिवासी भाई बहन सबको बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। साथ ही कि प्रदेश में पूरे chhattisgarh प्रदेश आदिवासी बहुल प्रदेश है और प्रदेश का मुखिया भी आदिवासी है, इसलिए मैंने दुखी मन से आज पत्र लिखा कि बस्तर के आदिवासियों की सरकार में सुरक्षित नहीं है, फर्जी नक्सली के नाम से मार दिया जा रहा है और फर्जी सरेंडर के नाम से आदिवासियों को प्रताड़ित किया जा रहा है, फर्जी नक्सली के नाम से जेल भेज दिया जा रहा है। जो पिछले पंद्रह साल में हुआ, आज भी वो सरकार आज भी कर रही है। मलेरिया और डायरिया से हमारे आदिवासी भाई बहन मर रहे हैं। कोरबा और बैगा जनजाति सुरक्षित नहीं है। हमारी जल जंगल जमीन की कटाई की जा रही है। इसलिए दुखी मन से आज मैंने पत्र लिखा कि प्रदेश में आदिवासी मुख्यमंत्री और आदिवासी सुरक्षित नहीं है, इसलिए आज दुखी मन से मैंने आदिवासी दिवस के दिन माननीय मुख्यमंत्री जी को पत्र लिखा ताकि कम से कम आदिवासियों को सुरक्षित ये सरकार रख सके। लेकिन ये सरकार में आदिवासी इस सात आठ से महीने में पूरे पूरे तरह से प्रताड़ित हुए हैं।
लगातार कांग्रेसी नेताओं के सीबीआई और ईडी, इस पर क्या कहेंगे?
भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूरी तरह से विधानसभा चुनाव से पहले देखे, लोकसभा चुनाव में देखे, हार के डर के वजह से बदनाम करने के लिए और डराने के लिए सीबीआई, ईडी, आईटी का रेड, ईओडब्ल्यू का रेड किया जा रहा है। इससे हम डरने वाले में से नहीं है। हमारे विधायक देवेंद्र यादव जी को बलौदा बाजार घटना में उनका तार जोड़ा जा रहा है। एक बार बयान दे चुके हैं, रात को फिर उनके पास नोटिस आता है। आखिर आप इस लोकतंत्र में डराने की राजनीति का आप किससे कर रहे हैं? क्या आप कांग्रेस पार्टी आपके डराने से डरेगी? आज़ादी की लड़ाई लड़े बलिदानी पार्टी है। आपकी ईडी, सीबीआई और ईडी से रेड करने डरने वाली नहीं है। हम आपके खिलाफ में और इस प्रजातंत्र में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ में और सरकार के खिलाफ में मजबूती के साथ और खुल के लड़ाई लड़ेंगे।